नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे अपने hindi YouTube channel Aarogyam में। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी immunity को कैसे बूस्ट कर सकते हैं। immunity मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता। हम सभी जानते हैं कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा है और अन्य virus भी बहुत ज़्यादा सक्रिय हैं मौसम के बदलाव की वजह से। तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि हम अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें और उसके लिए हमें अपनी immunity को बूस्ट करना होगा ताकि हम खांसी, जुकाम और कोरोना जैसे खतरनाक virus से भी लड़ सकें। हम सभी जानते हैं कि कोरोना के लिए अभी तक कोई भी दवा कामयाब नहीं है, तो कोरोना और अन्य फ्लू से लड़ने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है हमारी अपनी immunity. इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिससे आप अपनी immunity को बढ़ा सकते हैं और इन बीमारियों का मुकाबला कर सकते हैं। immunity को स्ट्रॉन्ग करने के लिए सबसे पहले हमें अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना होगा। हमें स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है क्योंकि स्ट्रेस से हमारी immunity 40 से 50% तक कम हो जाती है। तो अगर आपको कोई भी खांसी, जुकाम, बुखार या कोरोना भी हो जाता है तो आपको सबसे पहले स्ट्रेस नहीं लेना है, क्योंकि स्ट्रेस लेंगे तो आपका शरीर उस बीमारी के सामने कमज़ोर पड़ जाएगा। दूसरा तरीका इसका ये है कि हम अपनी डाइट में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट को शामिल करें जो कि हमारी immunity को बूस्ट करे। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे सुपर फूड्स बताऊंगा जो कि आपकी immunity को बहुत ज़्यादा बूस्ट कर देंगे। और इसमें सबसे पहला नाम आता है आंवले का। आंवले में विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। हमारी immunity को बूस्ट करने के लिए हमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी, विटामिन डी और विटामिन ई की ज़रूरत होती है। तो विटामिन सी आपको आंवले से भरपूर मात्रा में मिल जाएगा। इसके लिए आप रोज़ सुबह एक कच्चा आंवला नमक के साथ खा सकते हैं। अगर बीपी पेशेंट है तो नमक का इस्तेमाल ना करें। अगर आपको आंवला खाने में तकलीफ हो रही है तो आप उसके लिए आंवले का रस निकाल लीजिए और थोड़ा सा उसमें शहद मिला करके पी लीजिए। अगला खाद्य पदार्थ है हल्दी। हल्दी के एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुणों के बारे में सब लोग जानते हैं, लेकिन इसके साथ साथ इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारे अंदर से हमारी immunity को बूस्ट करते हैं। तो अगर हम इसे अपने रेगुलर डाइट में शामिल करेंगे तो हम इससे केवल सर्दी खांसी ही नहीं, कई और गंभीर बीमारियों से भी बच सकते हैं। अगर आपको कफ की परेशानी है या हल्का जुकाम है तो आप हल्दी को थोड़ा गर्म पानी में नमक के साथ डाल के उसके गरारे कर लीजिए। रोज रात को गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी उबाल लीजिए और उसको अपने पूरे परिवार को पिलाइए। इससे सबकी immunity बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। चाहे तो इसके साथ आप च्यवनप्राश का सेवन भी कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा। अगला नंबर आता है अदरक का। अदरक के बारे में आप सभी जानते हैं, आपको सर्दी खांसी है तो आप अदरक का सेवन कीजिए। अदरक के रस को आप शहद के साथ मिलाकर भी पी सकते हैं। ये खांसी में बहुत ही लाभदायक होता है और हमारी immunity को बढ़ाता है। इसके साथ आप लहसुन का उपयोग कर सकते हैं। लहसुन में एलिसिन बहुत ज़्यादा होता है। ये हमारे शरीर से इन्फेक्शन को दूर रखता है। मेडिकल साइंस कहती है कि हमें लहसुन को ज़्यादा नहीं भुनना चाहिए, उससे एलिसिन खत्म हो जाता है। सबसे बेस्ट आपके लिए ये रहेगा कि आप कच्चे लहसुन का सेवन करें। अगर कोई व्यक्ति कच्चा लहसुन नहीं खा सकता है तो उसे कैप्सूल की तरह पानी के साथ ले सकता है या उसे पीस करके शहद के साथ भी ले सकता है। अगला फ्रूट है चुकंदर। immunity को बूस्ट करने के लिए आप चुकंदर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप कच्चा खा सकते हैं। चुकंदर में आयरन, पोटेशियम और विटामिन सी होता है, जो कि हमारी immunity को बढ़ाने में बहुत ही लाभदायक होता है। इसको आप सलाद के रूप में खा सकते हैं या इसका जूस का सेवन भी कर सकते हैं। immunity को बूस्ट करने के लिए हमें सिट्रस फ्रूट्स खाने चाहिए, यानी कि खट्टे फ्रूट्स, जैसे कि नींबू, मौसमी, कीवी। ये हमारी immunity को बढ़ाते हैं। हमारी बॉडी को डेली 70 से 100 एमजी विटामिन सी की रिक्वायरमेंट होती है, जो कि इन फ्रूट्स से आसानी से पूरी हो जाएगी। इन फ्रूट्स के अलावा आप पपीता, ब्रोकली, सेब और ग्रीन टी का सेवन भी कर सकते हैं। ये चारों आपकी immunity को बढ़ाएंगी। इन फ्रूट्स के अलावा हमारी बॉडी को immunity के लिए कैल्शियम और विटामिन डी की भी ज़रूरत होती है। तो आप सुबह सुबह थोड़ी सी देर धूप में बैठ सकते हैं। जब धूप कम होती है तो उससे हमारी बॉडी को विटामिन डी मिलेगा। अगर आप शहरों में रहते हैं और धूप के कम एक्सपोजर में आते हैं तो आप उसके लिए विटामिन डी का सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। ये आपको हर हफ्ते में एक बार लेना होता है। immunity को बढ़ाने के लिए विटामिन डी भी बॉडी के लिए बहुत ही ज़रूरी एलिमेंट है। अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी immunity ज़रूर बढ़ जाएगी। शरीर की immunity बूस्ट करना एक स्लो प्रोसेस है, तो इसको आपको रेगुलर फॉलो करना पड़ेगा, तभी आप इन सभी बीमारियों से और कोरोना का सामना कर सकेंगे। मैं आशा करता हूं कि आप इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे और अपनी immunity पे काम करेंगे। अगर आपके इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल हैं तो नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपके सभी सवालों का जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही बेल आइकन को दबा देंगे तो आपको ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन अपने फ़ोन में मिलती रहेंगी। Aarogyam आपके निरोगी जीवन की कामना करता है। धन्यवाद।